नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at द rate study for civils है।
दोस्तों UPPCS mains examination के GENERAL HINDI वाले पेपर के लिए ये मॉक टेस्ट की पूरी सीरीज चल रही थी और इसमें हमने सात मॉक टेस्ट ऐसे ही डिस्कस किए थे। ये mock test paper number eight है जिसे कि हम यहाँ पर हल करने वाले हैं। तो आइए बिना देर किए शुरू करते हैं और आपको निरंतर लेखन अभ्यास करना है अब जो बचे हुए दिन है उसमें, क्योंकि पहले सबसे पहला जो पाला है वो आपका निबंध के पेपर और हिंदी वाले पेपर से पड़ेगा। उसके बाद ही आप जीएस और ऑप्शनल की ओर जाएंगे। तो पहला युद्ध आपको जीतना है और उसके लिए बेहतर अभ्यास आवश्यक है, तो यहाँ से आप कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। अवतरण इसमें दो रहते हैं पेपर में और पहला अवतरण आप देख रहे हैं। भारत और अन्य प्राचीन सभ्यताओं में पृथ्वी को माँ समझा जाता था। उर्वरता और हरे भरे भरे वनों के लिए मातृ पूजात्मक विधान होते थे। प्राकृतिक शक्तियों की पूजा करके मनुष्य स्वयं को सुरक्षित समझता था और उसी में अपने अस्तित्व यानी वजूद की तलाश करता था। इसलिए धरती, जल, वन और पशुओं के प्रति एक संरक्षणकारी भावना हावी रहती थी। भारत की अनेक परंपराएं और संस्कार इसी प्राकृतिक संरक्षण पर आधारित हैं। वैदिक साहित्य में कई ऐसे आवाहन दिख जाते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं, ओम यंतु नद्यो वर्षन्तु पर्जन्य सुपिपला औषधियो भवन्तु। ठीक है, ये भोजन मंत्र है असल में, तो भोजन मंत्र से निकला हुआ ये सूक्त आप देख रहे हैं। इसका मतलब ये है कि प्रकृति जो है वो हमारे लिए हर प्रकार से दात्री है, यानी देने वाली है, और उसी के सहारे हम पोषण प्राप्त करते हैं। ठीक है, इसमें प्रकृति के सारे घटकों को जोड़ा गया है। अब यहाँ कहा गया कि पृथ्वी पर जीवन जल, कार्बन और ऊष्मा के खास संतुलन के कारण संभव हो पाया है। इनमें से किसी एक भी चीज़ का अगर संतुलन खराब हो, यानी वो कमोबेश हो जाए, तो जीवन पर खतरा गहरा जाएगा और आजकल वही हो रहा है। इन तीनों के संतुलन के अतिरिक्त मिट्टी और वायु भी अपरिहार्य चीज़ें हैं, इसलिए हर धर्म, समुदाय और परंपरा में प्रकृति के संरक्षण की चेतना मौजूद रहती है, हमेशा रहती है। उस समय के साथ धुंधली पड़ती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो नष्ट हो जाती है। अब इसका आपको शीर्षक बताना है, पहले शीर्षक बताना है और उसके बाद व्याख्या करनी है। तो शीर्षक क्या हो सकता है? सभ्यता एवं प्रकृति का संरक्षण या प्रकृति का संरक्षण, इस प्रकार से बहुत सारे शीर्षक इसमें चुने जा सकते हैं। इसके बाद रेखांकित पंक्तियों की व्याख्या करनी है। तो पहली जो रेखांकित पंक्ति है उसे आप यहाँ देखें। इसमें कहा गया है कि प्राकृतिक शक्तियों की पूजा करके मनुष्य स्वयं को सुरक्षित समझता था। तो प्राचीन समय में मनुष्य और प्रकृति एक दूसरे के पूरक हुआ करते थे। मानव जिसे प्रकृति के विभिन्न घटक जैसे कि जलवायु, धरती इत्यादि का ज्ञान नहीं था, वो इन सबको एक शक्ति के प्रतीक के तौर पे देखता था। मतलब ये नहीं पता था कि असल में है क्या, तो इन्हें शक्ति का एक स्वरूप मानता था, ऊर्जा का एक स्वरूप मानता था, जो कहीं से भी गलत नहीं।
और इनकी पूजा करके अपने आप को सुरक्षित समझता था। प्रकृति को लेकर मानव के इस व्यवहार में कहीं ना कहीं प्राकृतिक संरक्षण की भावना निहित थी। और प्रागैतिहासिक काल का मनुष्य हो या हड़प्पा सभ्यता का या फिर वैदिक सभ्यता का मनुष्य हो, प्रकृति के संरक्षण की भावना सभी में व्याप्त थी, जिसकी अभिव्यक्ति मनुष्य द्वारा किए गए जैसे जो धार्मिक कार्य होते थे उनके द्वारा होती थी, जैसे कि हवन करना, कलाकृतियों जैसे कि मूर्ति इत्यादि है या चित्र है तो उसमें प्रकृति संबंधी चीज़ों का दिखाया जाना और उनके लिए श्रद्धा का भाव होना, ये सब चीज़ें दिखती थी। और जैसे जैसे समय बीतता गया, यानी मनुष्य आधुनिकता की ओर बढ़ता गया, तो मनुष्य का विकास तो होता है, लेकिन उसके साथ साथ प्रकृति की तरफ से उसका जो व्यवहार है वो बदलता जाता है। पहले जो आदर का भाव था अब शोषणकारी बर्ताव में तब्दील हो जाता है। और जितने भी धर्म या संस्कृति या सभ्यताएं हैं उनका मूल आधार प्रकृति संरक्षण है। लेकिन आज की विडंबना ये है कि आज इन्हीं धर्म और संस्कृतियों के सिद्धांतों पर प्रश्न चिन्ह लगने लगे हैं। और जब तक प्रकृति को मानव विकास में बाधक समझेगा, मतलब मनुष्य जो है वो अपने रास्ते में प्रकृति को बाधक समझेगा या सिर्फ एक देने वाला यंत्र समझ लेगा कि उससे हम ले सकते हैं और अपना विकास कर सकते हैं, तो ये कॉन्सेप्ट हमेशा ही तबाही की ओर ले जाएगा, मतलब विनाश की ओर एक एक कदम हम बढ़ते जाएंगे। इसलिए प्रकृति के साथ ही हमें जीना है, प्रकृति के साथ नहीं बल्कि प्रकृति के पीछे पीछे चलने में ही भलाई है, यानी उसी के विकास को अपना विकास समझना है। तो इस प्रकार से हम लिख सकते हैं, इसमें बहुत कुछ लिखने के आयाम हो सकते हैं। फिर दूसरा जो इसमें अंडरलाइन किया हुआ सेंटेंस है उसको देखिए, भारत की अनेक परंपराएं और संस्कार इसी प्राकृतिक संरक्षण पर आधारित थे। तो भारत जो है वो बहुलताओं का देश है, विविधताओं का देश है, ये आप सभी जानते हैं। और यहाँ विविध प्रकार की संस्कृतियाँ देखने को मिलती हैं और अनेक और विशिष्ट परंपराओं से ये परिपूर्ण है, मतलब परंपराओं की कोई कमी नहीं है और उनमें विशिष्टताओं की भी कोई कमी नहीं। इन सभी परंपरा रीति रिवाजों में प्रकृति का एक महत्वपूर्ण स्थान देखने के लिए मिलता है। भारतीय सभ्यता प्राकृतिक संरक्षण के मूलभूत सिद्धांत पर केंद्रित है और वसुधैव कुटुंबकम की अवधारणा पर आधारित ये भारतीय संस्कृति जो है इसमें प्रकृति के विभिन्न घटकों का महत्वपूर्ण स्थान है। भारत में नदियां जैसे कि गंगा, यमुना, सिंधु और पर्वत जैसे कि हिमालय, इन सब का संबंध हिंदू धर्म और धार्मिक ग्रंथों से है। जहाँ नदियां, पर्वत, आकाश, अग्नि, वायु इत्यादि देवताओं को इत्यादि को देवताओं का दर्जा दिया गया है, मतलब नदियों को देवी के समान माना गया है और पर्वत, आकाश और वायु, अग्नि ये सब क्या है, देव देव के तौर पे पूजे गए हैं। और अनेक रीति रिवाज और कुछ प्रकृति पूजा जैसे कि वट वृक्ष की पूजा, छठ पूजा, गंगा आरती, गोवर्धन पूजा इत्यादि जो है वो प्रकृति के अलग अलग घटकों में हमारी आस्था को व्यक्त करते हैं और ये परंपरा का हिस्सा है। इनकी महत्ता आज भी उतनी ही है, लेकिन अब पहले जैसा भाव नहीं रह गया। जहाँ विश्व भर के देश आजकल प्रकृति संरक्षण पर बल देते हैं, वहीं भारत और भारतीय संस्कृति में प्रकृति संरक्षण की भावना पहले से ही मौजूद है। और आज यदि भारत विभिन्न क्षेत्रों जैसे कि आज के समय की अगर बात करते हैं तो भारत के विभिन्न क्षेत्र जैसे कि उत्तर पूर्वी राज्य हैं, पश्चिमी घाट है, अंडमान निकोबार है, वहाँ वन और वृक्ष अपने मूल रूप में संरक्षित हैं। तो इसका श्रेय किसको दिया जा, जाना चाहिए? वहाँ की जो जनजातियाँ हैं और वहाँ की जो विशिष्ट परंपराएं हैं। हालांकि जनजातियों ने वन्य संपदा को नुकसान भी खूब पहुँचाया है, लेकिन जिन्हें वो अपनी आस्था या अपनी श्रद्धा से जोड़ लेते हैं उनका संरक्षण भी उतनी ही जी जान से करते हैं। पवित्र उपवनों के बारे में आपने सुना होगा। तो इस तरह के जो कॉन्सेप्ट हैं ये पुरानी संस्कृति से ही निकली हुई चीज़ें हैं। इस प्रकार से आप लिखें और इसके अवतरण में देखिए कि रेखांकित पंक्तियां सिर्फ दो हैं, तो ऐसे में पच्चीस अंक उसी पर निर्धारित हैं, तो थोड़ा फैला कर आपको व्याख्या करनी होगी। इसके बाद दूसरे अवतरण को देख लेते हैं।
आदर्श एक श्रेष्ठतम अवस्था का द्योतक है। यह समाज का प्रतिमान होता है, सदा अनुकरणीय होता है। सही मायनों में आदर्श एक दुर्लभ लक्ष्य के समान है, परंतु इस ओर अग्रसर होने का मतलब यह है कि एक सुचारू, श्रेष्ठ तथा हर एक लिहाज से परिपूर्ण व्यवस्था की ओर बढ़ना। दूसरी ओर कल्पना महज स्वप्न लोक ही नहीं, बल्कि एक विचार प्रक्रिया है। अक्सर आदर्श को कल्पना के दायरे में देखा जाता है। आदर्श यदि समाज एवं व्यवस्था का प्रतिमान है तो कल्पना मन की उड़ान है, ठीक है। अब यहाँ आप ये लिख सकते हैं कि आदर्श जो है वो कल्पना पर ही आधारित होते हैं। पहले कल्पना की जाती है, उसके बाद उस पर आदर्श गढ़े जाते हैं। खैर, वो व्याख्या में देखा जाएगा। उसके बाद आप अवतरण को देख लीजिए पहले। आदर्श यदि उत्तम, सर्वश्रेष्ठ और अनुकरणीय उदाहरण की स्तुति है तो कल्पना है नई बात, नई सोच की प्रस्तुति, लेकिन दोनों संबंधित हैं आपस में। इस प्रकार कल्पना और आदर्श में गहरा रिश्ता है, वही चीज़ कह दी गई यहाँ पर। कल्पना से ही आदर्श फूटता है और आदर्श की प्राप्ति की दिशा में प्रयत्नशील होते ही यथार्थ की स्थापना होती है। मतलब कल्पना को यथार्थ में हम कैसे बदलें, ये इसमें बताया जा रहा है और ये बड़ा अच्छा रहस्य है। मतलब पहले हम किसी चीज़ की कल्पना करते हैं और उसके आधार आधार पे आदर्शवादी सिद्धांतों को गढ़ते हैं और उन आदर्शवादी सिद्धांतों को प्राप्त करने की पूरी उत्कट जी जान से कोशिश करते हैं, कहने का मतलब। लेकिन आदर्शवादी सिद्धांत जो है वो सौ प्रतिशत प्राप्त नहीं किए जा सकते। आदर्श का मतलब ये है कि वो आइडियल स्टेज है, उसको हम व्यवहारिकता में पूरी तरह से प्राप्त नहीं कर सकते। लेकिन उसका अधिकतम हिस्सा भी अगर हम प्राप्त कर लेते हैं या उतना भी हम सफल बना लेते हैं तो उससे भी यथार्थ में जितनी भी कल्पनाएं हैं वो दिखाई देने लगती हैं। मतलब मैक्सिमम पार्ट जो है वो यथार्थ में तब्दील हो जाता है। तो इस प्रकार से हम लिख सकते हैं। इसमें आगे भी कहा गया है और भी चीज़ें हैं। जो अंतिम पंक्तियां हैं उसमें देखिए कि इसलिए आदर्शवादी कल्पना बेहद सकारात्मक होती है, उसमें अच्छे विचार ही रहते हैं, बस उसका व्यवहारिकता के साथ समायोजन आवश्यक है। तो आदर्श और व्यवहारिकता में थोड़ा तालमेल बैठाना ये मुश्किल होता है। अब शीर्षक बताना है आपको, तो शीर्षक इसका क्या हो सकता है? आदर्शवादी कल्पना, इससे अच्छा शीर्षक क्या होगा? और भी बेहतर शीर्षक हो सकते हैं। तो ये आवश्यक नहीं है कि हर अभ्यर्थी जो है वो एक ही तरह का शीर्षक तलाशे, उसमें आप अपने ओर से स्वतंत्र हैं। बस ये ध्यान देना चाहिए कि गद्यांश का मूल परिचय उस शीर्षक में झलकना चाहिए। अब यहाँ व्याख्या करनी है आपको, तो व्याख्या के लिए जो पहली पंक्ति यहाँ दी हुई है वो है आदर्श एक श्रेष्ठतम अवस्था का द्योतक है। तो जीवन में आदर्श का अपना महत्व होता है, ये आप लिख सकते हैं, और न सिर्फ लक्ष्य को पूरा करने में ये सहायक होता है, बल्कि जीवन को व्यवस्थित रूप में आदर्श के माध्यम से ही ढाला जा सकता है। इसलिए उपर्युक्त पंक्ति में आदर्श को श्रेष्ठतम अवस्था का प्रतीक माना गया है। मनुष्य हो या समाज, दोनों ही आदर्श के अनुरूप चलते हैं और मानव के लिए उस आदर्श, उसके आदर्श और उसके मूल्य कोई विशेष व्यक्ति, वस्तु या धर्म कुछ भी हो सकता है। मतलब आदर्श का स्वरूप कैसा भी हो सकता है, उसमें कोई ये नहीं है कि एक ही स्वरूप। वहीं समाज भी धर्म, संस्कृति और संविधान आदि आदर्शों पर अपनी नींव रखता है। भारतीय समाज संविधान के मूल, संविधान के मूल्यों जैसे कि एकता, संप्रभुता, धर्म निरपेक्षता आदि पर आधारित एक श्रेष्ठ अवस्था को अपना आदर्श मानता है। परंतु आदर्श का मतलब दुर्लभ लक्ष्य ही नहीं है, बल्कि एक अवस्था भी नहीं है। मतलब इसमें आदर्श को आप किस रूप में देखेंगे ये बताने का प्रयास किया जा रहा है। तो आदर्श दुर्लभ लक्ष्य तो है ही है, इसमें कोई संदेह नहीं है। और ये सिर्फ एक अवस्था नहीं है, बल्कि एक दुर्गम प्राप्ति का संभव पथ है। मतलब इसमें दुर्गमता भी है और संभावनाएं भी हैं, लेकिन ये सत्य है कि हम इसे सौ प्रतिशत प्राप्त नहीं कर सकते। लेकिन इसकी ओर अग्रसर होते हुए मनुष्य जो है वो, मनुष्य बढ़े या समाज बढ़े, वो सफलता की ओर अग्रसर होता है। मतलब इसका अगर कुछ हिस्सा भी वो प्राप्त कर लेता है, उतना भी सफल हो जाता है, तो वो वास्तविक सफलता में परिवर्तित हो जाता है। ऐसे आप लिख सकते हैं। उसके बाद जो दूसरी पंक्ति है उसमें कहा गया कि आदर्श यदि समाज व्यवस्था, यहाँ आप देखें, आदर्श यदि समाज एवं व्यवस्था का प्रतिमान है तो कल्पना मन की उड़ान है। इसको आप कैसे लिखिएगा? ये जो पंक्ति है ना, ये आदर्श और कल्पना के समन्वय को दर्शाती है और जीवन में दोनों का महत्व कितना ज़्यादा है उसको वर्णित करती है। कल्पना जहाँ मानसिक प्रक्रिया है, वहीं आदर्श समाज और व्यवस्था पर आधारित है। किसी भी परिवर्तन को प्रत्यक्ष रूप से कल्पना के माध्यम से ही देखा जा सकता है और विज्ञान में नई खोज, नए दृष्टिकोण, समाज में नई व्यवस्था जैसे कि लोकतंत्र आदि तथा धर्म में नई विचारधारा तथा सभी कल्पना के माध्यम से ही सार्थक हुए हैं। कहने का मतलब यह है कि कल्पना पहले होती है, उसके बाद ही उसको धरातल पर उतार कर काम किया जाता है। तो पहले कल्पना करना जरूरी है। कल्पना का अर्थ केवल स्वप्न देखना नहीं होता, बल्कि उन स्वप्नों को साकार करने की दिशा भी ढूंढना होता है। नहीं तो पूरी कल्पना फिर वो कहलाने लगती है कि उसमें सिर्फ स्वप्न देख लिया, उसको पूरा कैसे करना है ये सोचा ही नहीं। प्राचीन काल में सामाजिक आर्थिक कार्य प्रणाली में परिवर्तन हो या आधुनिक समाज में नवाचार, ये सब कल्पना से ही संभव हो पाया है। ठीक उसी प्रकार सामाजिक व्यवस्था और निरंतरता का सूचक होता है आदर्श। आदर्श का अनुकरण सफलता का प्रतिरूप कहा जाता है। कल्पना पर आधारित नवीन विचार परिवर्तन को प्रत्यक्ष, परिवर्तन को प्रत्यक्ष रूप तो आदर्श के माध्यम से ही दिया जा सकता है। मतलब कल्पना पर आधारित जितने भी नए विचार होते हैं या परिवर्तन होता है, उनको अगर प्रत्यक्ष रूप देना हो तो हमें आदर्शवादी बनना होगा, यानी आदर्शवादी विचारधारा के साथ कल्पना को जोड़ना होगा। और ये भी कहा जा सकता है कि बिना आदर्श किए या बिना आदर्श को साथ लिए परिवर्तन अगर कर भी लिया जाए कल्पना के आधार पे, तो वो कम समय तक रहता है, अल्प समय का होता है, छोटे दायरे में होगा, फिर खत्म हो जाएगा। कभी-कभी समाज के कल्याण के विपरीत भी चला जाता है, तो ये खतरनाक स्थिति हो सकती है। इसलिए आवश्यक है कि कल्पना और आदर्श का समायोजन हो, जो कि उत्तम और सर्वश्रेष्ठ व्यवस्था का प्रतिरूप है। ऐसे हम लोग व्याख्या कर सकते हैं। मतलब इसमें लिखने के लिए बहुत सारे पक्ष हो सकते हैं। आप कौन सा पक्ष या कौन सा उसका सूत्र पकड़कर लिखना चाहेंगे वो आपकी इच्छा पर है। बस ये ध्यान देना है कि पंक्ति के साथ न्याय हो, यानी पंक्ति की जो मूल बातें हैं वो आप कह सकें। और व्याख्या विस्तार से की जाती है तो वो विस्तृत आपको लिखना है। अब इसके बाद इसका सारांश करना है। तो सारांश में आप क्या लिख सकते हैं? सारांश इसका बहुत छोटा सा हो जाएगा। लिखा जा सकता है कि आदर्श अनुकरणीय होने के साथ साथ समाज का प्रतिमान और श्रेष्ठतम अवस्था का द्योतक होता है। मतलब समाज के लिए वो प्रतिमान होता है और श्रेष्ठतम अवस्था को दर्शाता है, उसके लिए दर्पण का काम करता है। वहीं दूसरी ओर कल्पना जो है वो स्वप्न लोक से ज़्यादा नई बात और नई सोच की प्रस्तुति होती है। इसलिए आदर्श और कल्पना के साथ व्यवहारिकता का समायोजन अगर कर लिया जाए तो यथार्थ की स्थापना होती है। बस इतना ही सारांश में पर्याप्त है। तो यहाँ तक हमने गद्यांश वाला काम कंप्लीट किया है। अब इसके बाद एक सरकारी पत्र का रिक्त प्रारूप बनाना है और परिपत्र का लिखित नमूना पेश करना है। रिक्त प्रारूप का मतलब सिर्फ ढांचा बनाकर छोड़ देना है और परिपत्र में हमें जो भरा हुआ नमूना है, मतलब एक तरह का उदाहरण पेश करना है। तो आइए देखते हैं दोनों को कैसे किया जा सकता है। अब इसमें सरकारी पत्र का जो रिक्त प्रारूप है इसको पहले आप देख लीजिए। तो यहाँ आप देख सकते हैं इसमें बनाया गया है। लिखने के तरीके कई हो सकते हैं। तो ये पत्रांक जो आप देख रहे हैं ना, ये पत्रांक वाला हिस्सा ये अगर देखा जाए ये आमतौर पर दाहिनी ओर सबसे ऊपर होता है। अब यहाँ जो आप देख रहे हैं तो ये बाईं ओर सबसे ऊपर दिखाया गया है, लेकिन आपको अगर लिखना होगा तो कुछ सरकारी पत्रों में ऐसा दिख जाता है कि वो बाईं ओर भी सबसे ऊपर लिखा जाता है, लेकिन आमतौर पे पत्रांक की जो जगह है वो दाहिनी ओर होती है, और नहीं तो आप बीच में लिखिए सबसे ऊपर, वो भी ठीक है, पत्रांक के लिए वो भी सही जगह है। फिर भारत सरकार का जो भी मंत्रालय और विभाग है और कार्यालय है वो उसके लिए रिक्त प्रारूप यहाँ मतलब खाली जगह छोड़ी गई है। यहाँ पता और दिनांक हो गया, यानी स्थान और दिनांक हो गया। अब यहाँ संबोधित किया गया जिसको भेजना है उसको सेवा में, और फिर पत्र का विषय, सरकारी पत्र में विषय लिखा जाता है और विषय अत्यंत संक्षिप्त और एक तरह से सारगर्भित होना चाहिए, यानी एक पंक्ति का आपका विषय और उसमें पूरा पत्र कहना क्या चाह रहा है ये झलक जाता है। तो विषय आपने यहाँ पर लिखा, एक पंक्ति में अट जाए तो बहुत अच्छा, और नहीं तो दो पंक्तियाँ, लेकिन उससे बड़ा नहीं लिखना है। इसके बाद संबोधन महोदय और महोदया का, और फिर पत्र का मुख्य भाग यानी जो मुख्य कलेवर होता है उसको आपको लिखना है। तो इस तरीके से रिक्त प्रारूप बनाया जा सकता है। इसमें विषय जब लिखा जाता है तो उसके नीचे फिर संबोधन फिर दिया जाता है जिसको आप भेज रहे हैं उसके लिए। अगर कोई महिला है तो उनके लिए महोदया, और अगर कोई पुरुष है तो उनके लिए महोदय। और पत्र की जो मुख्य विषय वस्तु होती है उसमें लिखने का तरीका यह है कि बात अगर बहुत लंबी हो रही है, मतलब कभी-कभी कुछ विषयों पर बात करने के लिए या पत्र लिखने के लिए लंबा लिखना पड़ता है, तो लंबे पैराग्राफ बनाने से बचने के लिए आप उसमें नंबरिंग कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि बात लंबी हो गई, पूरा एक पन्ना कवर हो गया, ऐसा भी हो सकता है। तो उसमें आपने छोटे-छोटे पैराग्राफ, जैसे पहला पैराग्राफ अलग कर लिया, उसमें कोई नंबर नहीं डाला। उसके बाद दूसरा पैराग्राफ जब बनाया तो उसके यहाँ दो नंबर ऐसे डाल दिया, फिर तीन नंबर डाल दिया। इस तरीके से आप लिख सकते हैं। तो बात एक व्यवस्थित तरीके से और सरल तरीके से प्रस्तुत हो जाएगी। ये तरीका होता है और सरकारी पत्रों में प्रायः इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद अब यहाँ देखें कि भवदीय या भवदीया, मतलब जिसको आप जिस संबोधन के साथ, और जो व्यक्ति यहाँ पत्र लिख रहा है उसका यहाँ हस्ताक्षर होगा, तो अपना वहाँ सिग्नेचर मत कीजिएगा, उसके लिए ब्लैंक स्पेस छोड़ दीजिएगा। इसके बाद नाम, पदनाम यहाँ पे आप डालेंगे, ठीक, पद का नाम भी डालना आवश्यक होता है। अब ये जब काम आपने कर लिया, इसको पृष्ठांकन कहा जाता है। नीचे वाला जो हिस्सा होता है जहाँ संलग्नक और ये प्रेषक का नाम और प्रतिलिपि इत्यादि हम लिखते हैं, उसको नीचे वाला पृष्ठांकन कहते हैं। तो पृष्ठांकन में ये जब काम कर लिया आपने अपना हस्ताक्षर, पदनाम इत्यादि, तो उसके बाद बाईं तरफ नीचे प्रतिलिपियां जिसको प्रेषित की जा रही हैं सूचनार्थ, उनका उल्लेख करेंगे। और उसके बाद फिर एक बार आज्ञा देने के लिए यहाँ पर ये भवदीय लिखा हुआ है ना, तो इसको हटाकर आज्ञा से, ठीक है, यहाँ पर लिखेंगे आज्ञा से। और आज्ञा किस चीज़ की, तो प्रतिलिपियां प्रेषित करने की, क्योंकि सरकारी पत्र एक महत्वपूर्ण दस्तावेज होता है जो कि कहीं भी किसी भी तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। इस्तेमाल का मतलब यह है कि उसे सबूत के तौर पर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो ऐसे में ये पता होना चाहिए कि कॉपीज़ कहाँ कहाँ भेजी जा रही हैं, तो उनके लिए परमिशन लेना ज़रूरी होता है। तो यहाँ आज्ञा से, और उसके बाद जिसकी भी आज्ञा से वो जारी हो रहा है तो उसका हस्ताक्षर, नाम और पदनाम ये ऐसे रहता है। तो ये सरकारी पत्र का एक रिक्त प्रारूप था जिसे कि आपने देखा। और इसके बाद चलते हैं ख वाले पार्ट की ओर, जहाँ पे हमें एक परिपत्र लिखना था। तो देखिए इसमें ये इसमें प्रेषक जो है वो मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश सरकार, असल में इसमें नमूना पेश करना था, तो नमूना आप अपनी तरफ से कोई भी एग्जाम्पल याद करके गए हों तो उसका कर सकते हैं। अब प्रेषक में क ख ग है और इनका नाम नहीं दिया है तो आप नाम ऐसे ही मत लिखिएगा। मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश सरकार और पत्र संख्या यहाँ पर दी हुई है, इसका आप उल्लेख कर सकते हैं। कुछ काल्पनिक भी कर सकते हैं, मान लीजिए कोई पत्र संख्या नहीं याद आ रही है। उत्तर प्रदेश सरकार स्वास्थ्य विभाग। अब इसके बाद आप देखें कि समस्त जिलाधिकारियों को यह प्रेषित किया गया है और समस्त चिकित्सा अधिकारी जो है उनको भी प्रेषित किया गया है, मतलब सामूहिक तौर पर प्रेषित किया गया है, तो इसलिए यहाँ दो जने मतलब दो अलग अलग क्षेत्रों में भेजा गया है। विषय इसमें क्या है तो 15 से 18 वर्ष के बच्चों में कोविड 19 के टीकाकरण के लिए सूची और वितरण, इसी के संबंध में यहाँ बात हो रही है। स्थान है पत्र को जारी करने का लखनऊ और दिनांक यहाँ आप देख सकते हैं। महोदय, जैसा कि आपको विदित है कि 3 जनवरी 2022 से देश भर में 15 से 18 वर्ष के बच्चों में कोविड 19 का टीकाकरण प्रारंभ हो गया है और अपने जिलों में 15 से 18 वर्ष के बच्चों की सूची तैयार करते हुए इनका टीकाकरण और आवश्यक निर्देशों का पालन सुनिश्चित करें। और उसके बाद ये भवदीय, देखिए जो परिपत्र होते हैं उसमें बदले में जवाब नहीं मांगा गया होता है, सीधे सीधे ये कह दिया जाता है कि आप ये काम करिए या ऐसा करना सुनिश्चित करिए या निर्देश दे दिया गया, बस काम खत्म। तो इसमें भी वही भाव है, इसमें ऐसा नहीं कहा गया है कि ब्यौरा दीजिए, सिर्फ ये कहा गया है कि जो निर्देश हैं टीकाकरण से संबंधित उसको विधिवत कराने का काम जो है उसको सुनिश्चित करिए। अब यहाँ जारी करने वाले का हस्ताक्षर, तो जारी करने वाले यहाँ मुख्य सचिव ही हैं और स्वास्थ्य विभाग से जारी किया जा रहा है, स्वास्थ्य विभाग के सौजन्य से। उत्तर प्रदेश शासन, प्रतिलिपि किसको किसको भेजी जाएगी तो समस्त जिलाधिकारियों के पास तो जाएगी ही, चिकित्सा अधिकारियों के पास भी जाएगी और जो मुख्य चिकित्सा अधिकारी हैं उनके पास भी भेजी जाएगी सूचनार्थ। अब यहाँ प्रतिलिपि के लिए आज्ञा लेनी आवश्यक है, तो आज्ञा से हस्ताक्षर मुख्य सचिव। ऐसे करके हम नमूना तैयार कर सकते हैं। और भी कोई आप नमूना याद करके जाए तो उसको भी लिख सकते हैं। जब नमूना लिखने के लिए कहा गया तो उसमें आप अपनी तरफ से याद किया हुआ कोई भी पत्र, मतलब कोई भी संबंधित पत्र लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या चार में आपको एरा प्रत्यय जोड़कर पांच शब्द बनाने हैं। तो ममेरा, चचेरा, सपेरा, फुफेरा, मौसेरा, लुटेरा, बहुत सारे एरा प्रत्यय से बनने वाले शब्द हो सकते हैं। पांच नहीं आप दस भी लिख सकते हैं, लेकिन पांच कहा गया है तो पांच ही लिखिएगा। इसके बाद अब उपसर्ग यहाँ से अलग करना है। प्रत्यय जोड़कर बनाना था वो तो काम हो गया, लेकिन उपसर्ग अलग करने वाले में ध्यान से देखिए। अनुकृति है, उपद्रव है, निराभिमान है, अधखिला है और कमजोर है। तो उपद्रव में उप उपसर्ग है, द्रव जो है ये मूल शब्द है और उप आपका उपसर्ग है। इसी प्रकार से अनुकृति को अगर आप देखें तो इसमें अनु उपसर्ग है, तो शुरुआत में ही मालूम हो जा रहा है। निराभिमान आप देख रहे हैं तो इसमें निर उपसर्ग है और अभिमान मूल शब्द है। अधखिला में अध उपसर्ग है और कमजोर में कम उपसर्ग है, ऐसे आप देखें। फिर विलोम शब्दों की ओर बढ़ते हैं तो यहाँ अभिज्ञ है, अभिज्ञ का क्या होगा, अनभिज्ञ हो जाएगा। अभिज्ञ मतलब जानकार, इसका मतलब अज्ञानी मत समझिएगा, ठीक है। भिज्ञ और अभिज्ञ दोनों का अर्थ एक ही होता है, यानी ज्ञानवान या जानकार, और अनभिज्ञ यानी जो बेवकूफ है, जो जिसे कि कोई जानकारी नहीं है। आवृत का यहाँ आप देखें अगले वाले शब्द को, तो आवृत का अनावृत हो जाएगा, उदयाचल का अस्ताचल हो जाएगा। उदयाचल मतलब जहाँ से सूर्य का उदय होता है वो पर्वत, यहाँ पे अचल शब्द जो है ये पर्वत को डिनोट कर रहा है, तो जिस पर्वत के पीछे से सूर्योदय हो रहा हो उसको उदयाचल कहा जाता है, ठीक है। तो वैसे ही जिस पर्वत के पीछे सूर्यास्त होता हुआ दिखाई दे रहा हो उसको अस्तांचल कहेंगे।
नैसर्गिक का क्या हो जाएगा? नैसर्गिक मतलब प्राकृतिक स्वाभाविक, तो इसका कृत्रिम हो जाएगा। व्यष्टि का क्या होगा बताइए? तो व्यष्टि का समष्टि हो जाएगा। ऐसे हम लोग विलोम लिख सकते हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ वर्तनी दोष है और इसे हमें दूर करना है। तो भले ही दस अपराधी छूट जाएं, लेकिन एक भी निरपराधी को दंड नहीं मिलना चाहिए। अब इसे आपको शुद्ध करना है, कैसे करिएगा बताइए। और हाँ, वर्तनी दोष के जो प्रकार हैं उसको भी बताना है कि इसमें कैसा वर्तनी दोष था। कभी-कभी ये पूछा जाता है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि शुद्ध तो सभी लोग कर लेते हैं, लेकिन किस तरह की गड़बड़ी उसमें थी इसको बताने में कुछ लोग चूक जाते हैं। तो इसमें आप पहले तो ये लिख सकते हैं कि भले ही दस अपराधी छूट जाएं, लेकिन एक भी निरपराध दंडित नहीं होना चाहिए। इसमें मात्रात्मक अशुद्धियाँ थी, ठीक है, या शब्द का गलत चयन भी किया गया था, ये भी हम कह सकते हैं। निरपराधी कोई शब्द नहीं होता है, निरपराध होता है। तो मात्रात्मक अशुद्धि या मात्रात्मक त्रुटि मुख्य रूप से थी। इसके बाद प्रभु रक्षा करो हमारी, तो इसका क्या होगा? प्रभु हमारी रक्षा कीजिए। इसमें चिन्ह संबंधी त्रुटि तो है ही है, चिन्ह जो है वो गलत जगह लगाया गया है। और दूसरी बात यह है कि जो मात्रात्मक अशुद्धि है वो भी यहाँ दिखाई दे रही है, करो की जगह पर कीजिए होना चाहिए। साहित्य का समाज के साथ घोर संबंध है, ये बहुत बार पूछा जा चुका है, तो इसमें शब्द के चयन में त्रुटि है, घोर की जगह घनिष्ठ होना चाहिए। महेश राजेश का मित्र है, यानी इसमें कारक से संबंधित त्रुटि है। महेश और राजेश मित्र हैं, ऐसे आप लिख, लिख सकते हैं। तो यहाँ कारक चिन्ह का गलत इस्तेमाल किया गया है। ओजस्वी तेजवान मनुष्य सदैव पूजनीय है, तो यहाँ पर अनावश्यक शब्द इस्तेमाल किए गए हैं, जबकि काम एक ही शब्द में हो रहा था, तो तेजस्वी मनुष्य सदैव पूजनीय है। इसके बाद अब वाक्यांश के लिए एक शब्द आ गया है और इसमें आपको करना है, तो वह कन्या जिसने स्वेच्छा से पति का वरण किया हो उसको कहेंगे पतिम्बरा। वह मनुष्य जो केवल अन्न का सेवन करता हो, अन्न के अलावा और कुछ न खाता हो, तो उसको अनाजी कहेंगे। मरुस्थल के बीच में हरा भरा स्थान, इसको नखलिस्तान भी कुछ लोग लिखते हैं और मरुद्यान भी लिखते हैं। इसके बाद आप देखें, वह जो किसी अन्य से संबंधित न हो तो अनन्य कहा जाएगा, और वह जो किसी अन्य पर आश्रित हो या उससे संबंधित हो तो उसको अन्योन्याश्रित कहा जाएगा। तो ये दोनों याद रखिएगा। जिसका अपना कोई निजी आवास न हो तो उसको क्या कहेंगे? अनिकेत कहेंगे। इसके बाद अब देखें पांचवें नंबर के अंतिम प्रश्न को, जिसमें कि दस मुहावरे और लोकोक्ति हैं और इसे आपको अर्थ सहित वाक्य में प्रयोग करना है, तो कैसे करेंगे? पहला मुहावरा आप देख रहे हैं, पछताए का होत है जब चिड़िया चुन गई खेत, तो इसका अर्थ क्या होगा? समय निकलने पर पछताना। दो साल पहले राम को घर से निकालने के बाद आज उसके पिता को पछतावा हो रहा है, यह तो वही है कि पछतावे का होता है जब चिड़िया चुन गई खेत, मतलब अवसर हाथ से चला गया। शौकीन बुढ़िया चटाई का लंगा, मतलब उम्र के विपरीत आचरण या बेढंगा शौक भी इसको कहा जाता है, दोनों हो सकते हैं, ठीक है। तो इसका वाक्य में प्रयोग कैसे होगा? रामू के दादाजी को आज भी मेले में झूला झूलना पसंद है, सही है, शौकीन बुढ़िया चटाई का लहंगा और बेढंगे शौक को लेकर भी आप वाक्य में प्रयोग कर सकते हैं। इसके बाद तन पर चिरकुट नहीं और जूता कोल्हापुरिया, ये एक लोकोक्ति है। तो आर्थिक स्थिति सही नहीं है फिर भी अपने शौक ही पूरे करने में लगे रहना, मतलब किसी भी विधि शौक पूरा हो इस पर ध्यान देना। हाथ पैर मारना यानी जीतोड़ प्रयास करना। उसी प्रकार से छप्पर फाड़ कर टपकना यानी अत्याधिक लाभ होना या बेशुमार मिल जाना कोई चीज़। तो इस बार अच्छी वर्षा होने से फसल अच्छे दामों में बिकेगी और धन वर्षा ऐसे होगी जैसे छप्पर फाड़ कर टपकी।
इसके बाद नौ कन्नौजिया नब्बे चूल्हे, मतलब नौ व्यक्तियों के लिए नब्बे चूल्हे जलाने पड़े। इसका तात्पर्य क्या है? आपस में एकता न होना, यानी बेमेल होना या मिलजुल कर न रहना, तो संगठन का अभाव, ये इसका बेहतर अर्थ हो सकता है। इसके बाद आप देखें नौ दिन चले अढ़ाई कोस, यानी बहुत ही धीमी गति से काम को संपन्न करना। द्रौपदी की चीर का मतलब क्या होता है बताइए? मतलब अंतहीन वस्तु जो कि कभी खत्म ही ना हो। और छत्तीस का आंकड़ा यानी विरोधाभास आपस में, न ऊधो का लेना न माधव का देना, यानी किसी से कोई मतलब न रखना, अपने काम से काम रखना। तो ऐसे आप अर्थ इसका लिखेंगे पहले और उसके बाद जो संबंधित वाक्य में प्रयोग है उसको करेंगे। ये नहीं करेंगे कि पहले सीधा वाक्य में प्रयोग ही कर दें, अर्थ ना लिखें, ऐसा नहीं करना है, नहीं तो एक भी नंबर नहीं मिलेगा। तीन अंकों का एक मुहावरा है और पूरा तीस अंक नंबर का ये मुहावरा और लोकोक्ति वाला सेगमेंट है। तो ये एकमात्र ऐसा सेगमेंट है जो कि पत्र लेखन और गद्यांश अवबोधन के बाद सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप खुद सोच लीजिए कि गद्यांश अवबोधन में अगर आपने बेहतर किया, पत्र लेखन में आपने नमूने, प्रारूप इत्यादि सब ठीक से बना दिए और मुहावरा वाला ठीक से कर लिया, तो बाकी जो फुटकर चीज़ें हैं उसमें थोड़ा गलत भी हो जाएगा तो भी चल जाएगा, आपके नंबर कहीं से प्रभावित नहीं होंगे। तो यहाँ भी आपके तीस नंबर हैं, ठीक। तो इन्हें थोड़ा ध्यान से देखने की आवश्यकता है। जब वाक्य में प्रयोग करिए तो उसमें जहाँ मुहावरा या लोकोक्ति आया है उसके नीचे अंडरलाइन कर दीजिए। फिलहाल इसमें इतना ही और तब तक के लिए नमस्कार।